क्या आपको पता है इंडिया में 99% NGO ऐसे ही स्केम कर रहे हैं? ये लोग NGO के नाम पर इंडियन्स और विदेशी से फंडिंग लेके इंडिया में सारे गलत काम करते हैं और ये NGO officially register होते हैं और इनके पास हरेक लाइसेंस भी होते हैं तो कैसे fraud करते हैं जानने से पहले आप भी अगर मेरी तरह महादयों को मानते हो तो like, subscribe जरूर कर लेना देखिए एक website बना लो NGO के नाम से DOP के related क्यूंकि DOP के नाम से आसानी से पैसे मिल जाते हैं फिर एक इंस्टा और एक FB पेज बना लो और वहाँ पे एड चलाने लग जाओ कि ये कुते बिमार है इनके इलाज के लिए पैसे चाहिए और लाखो लोग रुपिये डोनेशन देंगे और सिर्फ इंडिया से नहीं विदेश से भी डोनेशन आएगी ऐसे होते हैं NGO के नाम पे स्केम तो अगली बार किसी को डोनेट करते हो तो पहले 100 बार वेरिफाई कर लेना मालूम पड़े कि आपके पैसे से कोई यूरोप में चुट्टी मना रहा है